हेलो बच्चों, शुरू करते हैं आज की एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में हम पढ़ने वाले हैं कि किन्हीं भी दो नंबरों का आप hcf या lcm किस तरह से निकालेंगे या उनके आप फैक्टर किस तरह से करते हैं, ठीक है ना। तो हम यही पढ़ेंगे इसमें। चलिए शुरू करते हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन था हमारा, इसमें लिखा हुआ है यहाँ पर ये जो हमें नीचे नंबर दे रखे हैं ना, जैसा कि आप देख रहे हैं, इनके आपको इन संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में लिखना है। मतलब आपको ना फैक्टर करने हैं, फैक्टर करने या हिंदी में इसे गुणनखंड बोलते हैं, गुणनखंड करने। वो करते किस तरह से, चलिए देखते हैं। तो जैसा कि इसके फर्स्ट पार्ट में दिया था यहाँ 140, आपको इसके फैक्टर करने थे। फैक्टर इस तरह से लिखे जाते हैं, ठीक। बहुत सारे बच्चे इसे lcm बोलते हैं, तो ये lcm नहीं होता है, lcm तो दो नंबरों के लिए हो सकता है, ठीक। बट यहाँ एक ही नंबर है तो अभी इसे फैक्टर कहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके फैक्टर के लिए क्या करते हैं, देखें अगर लास्ट में इवन नंबर है, जैसे कि हमें दिख रहा है लास्ट में ज़ीरो टू फोर सिक्स एट इस तरह से कोई नंबर होता है, तो इसे दो से हम डिवाइड कर सकते हैं। तो हम इसे दो से काट रहे हैं यहाँ, दो के टेबल में चौदह आता है सात बार में, ठीक है, और ये ज़ीरो का ज़ीरो एज it is उतर जाएगा। अगेन ज़ीरो आ गया है तो दोबारा आप इसे दो से डिवाइड कर सकते हैं। दो से डिवाइड करने पर किस तरह लिखेंगे, देखें ये जो फर्स्ट वाला नंबर है आपको देखना है कि ये दो के टेबल में कितनी बार में आ जाता है। जैसे कि हम कह सकते हैं कि टू थ्री ज़ा सिक्स, और अगर टू फोर ज़ा करते हैं तो वो एट हो जाएगा, वो ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें बड़ा नंबर नहीं लेना, हम थ्री तक इसे काउंट करेंगे। टू थ्री ज़ा सिक्स, जो एक यहाँ रह जाता है उसे आगे कैरी कर देते हैं और इसे हम टेन मान कर चलेंगे अभी। तो अभी ये दस हो गया है तो दो के पहाड़े में दस आता है पाँच बार में। याद रखेंगे अगर कभी भी लास्ट में आपको फाइव दिख रहा है तो हमेशा इसे फाइव से ही डिवाइड करेंगे, ठीक है ना। तो फाइव था तो फाइव से डिवाइड करा हमने, पाँच सत्ते पैंतीस, सात एक कम सात, एक तक लेकर के जाते हैं और ये इसके फैक्टर कंप्लीट हो चुके हैं। इन्होंने कहा था ये जो हम नंबर दे रहे हैं मतलब वन फोर्टी से इसके जो फैक्टर आने वाले हैं उसके प्रोडक्ट के रूप में लिखना है, उसके गुणनफल के रूप में लिखना है। तो हमें इस तरह इसकी गुणा कर देनी है बस, टू टू फाइव सेवन, और आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। मतलब इनकी वापस से मल्टीप्लाई कर कर मत लिखना वन फोर्टी, वरना तो ये वापस यही आ जाएगा जो हमारा क्वेश्चन था, ठीक। इसे आपको गुणनखंड के रूप में लिखना है, मतलब प्राइम फैक्टर के रूप में। तो हम ये लिख चुके हैं, इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। तो इसका ये सेकंड वाला पार्ट आप खुद से कर कर ट्राई करना, ये हो जाएगा। तो अभी मैं इसका थर्ड पार्ट कराता हूँ, ठीक है ना। तो हम लिख चुके हैं सबसे पहले तो थ्री एट टू फाइव। तो क्या करना होता है अभी बताया था, इसके फैक्टर करेंगे।
और फैक्टर के लिए हमें पता कैसे चलने वाला है कि ये किस नंबर से डिवाइड होगा। तो हमें यहाँ फ़िलहाल तो लास्ट वाला नंबर हमें चेक करना है, जैसे कि फाइव लिखा है तो हम जब भी लास्ट में फाइव आता है तो इसे फाइव से ही कैंसिल करते हैं, ठीक है ना। तो पाँच से जा रहा है ये कितनी बार में देखते हैं, पाँच का टेबल का बोलने वाले हैं आप, और ये पहला नंबर तो आता नहीं है पाँच के पहाड़े में ही, इससे बड़ा ही बनता है। तो अभी दो डिजिट का यूज़ करेंगे हम यहाँ, जैसे थर्टी एट, तो हम जानते हैं पाँच सत्ते पैंतीस या फाइव सेवन थर्टी फाइव, ठीक है। तो अभी तीन रह गया, ये अड़तीस था क्योंकि तीन को हम आगे कैरी कर देंगे और अभी इसे थर्टी टू पढ़ा जाएगा। और फिर से अगेन पाँच का टेबल पढ़ते हैं तो यहाँ आने वाला है पाँच के टेबल में छः बार में तीस आता है, तो ये बत्तीस था, दो को आगे अगेन कैरी किया और इस बार ये पच्चीस हो गया है, ठीक। पाँच से दोबारा करेंगे, पाँच पंजे पच्चीस। तो देखिए यहाँ दोबारा से लास्ट में फाइव ही आ गया है, तो अब दोबारा इसे फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। तो करते हैं, जैसे कि पाँच एकम पाँच, दो आगे कैरी कर देंगे, पाँच पंजे पच्चीस, छब्बीस था ना ये, एक आगे कैरी करेंगे अभी, और ये कितना रह गया पंद्रह, तो पंद्रह कितनी बार में आता है, तीन बार में। तो हम इसे लिख चुके हैं। अब ये किस नंबर से जाता है ये चेक करने के लिए हमें क्या करना होगा, क्योंकि लास्ट में देखिए फाइव तो है नहीं, तो फाइव से नहीं करना, ठीक। और लास्ट में इवन नंबर भी नहीं है, मतलब ऐसा भी नहीं है जो दो से कट जाए, दो चार छः आठ, अगर ऐसा कोई नंबर होता तो हम दो से कैंसिल कर सकते थे। तो अभी तीन से चेक करेंगे, जैसे कि ये जा रहा है तीन से पाँच बार में, तीन पंजे पंद्रह, और ये एक बार में तीन एकम तीन। तो अगेन अब ये नंबर किससे जा रहा है ये किस तरह हम पता करने वाले हैं। देखिए तीन के लिए एक सिंपल सा रूल होता है कि आपको ये दोनों नंबरों को जोड़कर देखना है। जैसे कि जोड़कर क्या बन रहा था छः, और पिछली बार क्या बन रहा था अगर इसे देखें पाँच और एक छः और तीन नौ, मतलब जोड़कर अगर तीन के पहाड़े में, तीन के टेबल में जो नंबर आते हैं, अगर वैसे कोई नंबर आ जाए इन सारी डिजिटों को जोड़कर, तब तो उसे तीन से ही करना होता है, ठीक। तो फिलहाल यहाँ फाइव और वन सिक्स, ये भी तीन के टेबल में आता है सिक्स, इसलिए इसे तीन से आप कर सकते हैं। तो मैं करने जा रहा हूँ इसे डिवाइड, थ्री वन ज़ा थ्री, दो रह जाएगा, दो को आगे कैरी करेंगे, ये हो गया इक्कीस, और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, ये हो चुका है। तो अब ये सत्रह रह गया हमारा, ये किससे डिवाइड होगा इसे चेक करते हैं। तो ये दो से नहीं होता, ये सात और एक आठ, आठ भी तीन के टेबल में नहीं आएगा इसलिए तीन से भी नहीं होगा। और पाँच का टेबल अगर हम काउंट करें तो लास्ट में पाँच होना चाहिए था, ठीक है ना।
और अगर ये पाँच, ये तीन से नहीं होता तो वैसे हमें फाइव से चेक करने की इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक चीज़ याद रखेंगे, अगर किसी भी नंबर का स्क्वायर, जैसे कि पाँच का स्क्वायर के कितना होता है तो पच्चीस बोलेंगे सभी, तो पच्चीस से अगर ये डिजिट कम होती तब हम पाँच से कर सकते थे, अदरवाइज़ कभी भी इससे बड़े नंबर से नहीं करेंगे। तो हमें पाँच की ज़रूरत ही नहीं है। और क्योंकि केवल प्राइम नंबरों से करना था जो किसी के पहाड़े में नहीं आते, तो चार से हमें देखना ही नहीं था इसे। केवल किससे देखेंगे, दो से, यहाँ मैं लिख देता हूँ, हम्म, दो से चेक कर सकते हैं किसी भी नंबर को, ये किसी के टेबल में नहीं आता। तीन से, पाँच से, पाँच के बाद करेंगे सात से, और फिर आठ से भी नहीं करेंगे, नौ से भी नहीं, दस से भी नहीं, क्योंकि वो दूसरे नंबरों के टेबल में आ जाते हैं। फिर आएगा ग्यारह, ग्यारह किसी के पहाड़े में नहीं आता, इसलिए ग्यारह से कर सकते हो, ठीक। ऐसे नंबरों से किया जाता है जो किसी के टेबल में ना आए। इन्होंने बोल रखा है क्वेश्चन में प्राइम फैक्टर, प्राइम का मतलब ही ये था, ठीक, प्राइम नंबरों से डिवाइड करना है बस। ओके, तो मतलब ये डायरेक्ट अभी सत्रह आएगा। मैंने क्या बताया था यहाँ कि पाँच से हमने चेक नहीं किया क्योंकि पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है। जब किसी नंबर का स्क्वायर इस नंबर से ज़्यादा आ जाता है तो हम कभी भी उससे करते नहीं हैं और उससे बड़े वाले नंबरों से भी नहीं करेंगे, बस छोटे नंबरों से कर कर देखेंगे। तो किससे करना था, बस दो और तीन के साथ, जो कि हम कर चुके हैं, और फिर डायरेक्ट वही नंबर लिख देंगे। तो सबसे पहले आप स्मॉल डिजिट लिखिए, इसके बाद इसे असेंडिंग में लगा देंगे जैसा कर दिया है। ओके, पहले मैंने थ्री लिखा, then again three, five, five और सेवनटीन, तो ये इसके प्राइम फैक्टर्स हैं। तो इसका एक पार्ट और करते हैं, इसका फिफ्थ पार्ट आप खुद से करेंगे। से क्या लिखा है, सेवन फोर टू नाइन। मैं कराता हूँ फाइव जीरो जीरो फाइव के लिए। सबसे पहले हमें, क्योंकि यहाँ दिख रहा है कि लास्ट में क्या आ रहा है, फाइव, तो ये फाइव से ही कैंसिल होगा। फाइव वन ज़ा फाइव, ज़ीरो ज़ीरो, ये एज it is उतर जाएंगे, और पाँच एक कम पाँच। इसके बाद हम चेक करेंगे लास्ट वाला नंबर, क्योंकि दो के पहाड़े में तो आता नहीं है, इसलिए दो से इसे डिवाइड नहीं कर सकते हैं। और इसके बाद करते हैं तीन से चेक। तीन के लिए हमें इन नंबरों को जोड़ना पड़ता है डिजिट्स को, तो एक ज़ीरो ज़ीरो एक, ये टोटल मिलकर हो गए हैं दो। तो ये तीन नहीं आ रहा, मतलब ये तीन से डिवाइड नहीं होगा, तीन के टेबल वाला नंबर बनना चाहिए था, तो हम तीन से डिवाइड कर लेते, ठीक। तो अभी तीन से भी नहीं कर सकते, और इसके बाद किससे करते हैं, पाँच से। पाँच के लिए लास्ट में पाँच होना चाहिए, इसलिए पाँच से भी नहीं कर सकते, तो अभी सात से ट्राई करते हैं कि इसका आंसर क्या आ रहा है। चलिए देखते हैं। जैसे कि सात एक कम सात, मैंने दो डिजिट का यूज़ कर रहा हूँ मैं अभी यहाँ, सात एक कम सात, तो दस था, ये तीन रह जाएगा, तीन को आगे कैरी कर देंगे और ये थर्टी हो गया।
और अब इसे जब थर्टी लाना है हमें सात के टेबल में तो सात के टेबल को कितनी बार आपको काउंट करना पड़ेगा? चार बार। सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस, देखिए यहाँ तीस था तो रह जाएगा इस बार। दो को कैरी किया, ये इक्कीस हो गया है तो सात तिया इक्कीस, देखिए सात से कैंसिल हो चुका है। और इसके बाद आपको केवल देखिए बड़ी डिजिट से ही करना है, क्योंकि हम सभी से चेक कर चुके हैं, दो, तीन, पाँच उनसे नहीं हुआ था तो आगे वाले नंबर भी नहीं होंगे, ठीक? तो इसे हमें सेवन से चेक करना है। तो क्योंकि ये देखिए सात से अगर हम कैंसिल कर दें तो सात दो नहीं चौदह तो तीन रह जाएगा, ये होगा ही नहीं तो हमें सात से नहीं करना, अभी इसे ग्यारह से ट्राई करना है। ग्यारह एकम ग्यारह, चौदह था ना ये तीन आगे, तैंतीस हो गया, ग्यारह तिया तैंतीस। और अभी ये ग्यारह से भी नहीं होगा तो ये तेरह से होगा डायरेक्ट। तो हम इसे कर चुके हैं, इसे लिखेंगे आप फाइव सेवन इलेवन थर्टीन। जब आप इस वाले नंबर को करेंगे तो ये डायरेक्ट किसी से नहीं होगा, ये सेवनटीन से होगा। सत्रह के बाद उन्नीस और तेईस। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर लिखा है कि आपको इस बार इन ये जो नंबर्स आपको गिवन है, पेयर दे रखे हैं, मतलब दो दो नंबर दे रखे हैं आपको हर पार्ट में, तो आपको इसका lcm और hcf बताना है। और इसके बाद ये चेक भी करना है, जांच करनी है आपको कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट आएगा वो बराबर होगा H C F into L C M के। मतलब जो हमने hcf और lcm निकाला है ना, उसकी मल्टीप्लाई करने पर जो नंबर बन रहा होगा वही नंबर इन दोनों की मल्टीप्लाई करने पर बनेगा। अगर ऐसा है तो सही है, अदरवाइज आपका hcf lcm गलत हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो शुरू करते हैं इसे। तो मैं इसका फर्स्ट वाला पार्ट करा देता हूँ और बाकी के ना दोनों पार्ट आप बिल्कुल एज it is होंगे, आप खुद से ट्राई करना है, ठीक है ना। तो चलिए छब्बीस और इक्यानवे के लिए देखते हैं क्या आ रहा है। तो जैसा कि हम यहाँ लिख चुके हैं ट्वेंटी सिक्स और नाइन्टी वन। सबसे पहले ना दोनों नंबरों के हम फैक्टर कर लेंगे। पहले छब्बीस के लिए करते हैं तो ये देखिए लास्ट में छः है ना, दो से जाएगा, तो एक कम दो, दो तिया छः और तेरह किसी के टेबल में नहीं आता तो तेरह ही लिख देंगे। नाइन्टी वन के लिए ये दो से नहीं जा रहा, ये तीन से भी नहीं कट रहा क्योंकि नौ और एक दस बन रहा है, ये पाँच से भी नहीं जाता, तो इसे हम सात से ट्राई करते हैं। सात एक कम सात, कितना रह गया, दो आगे शिफ्ट कर देंगे तो इक्कीस हो गया, सात तिया इक्कीस, तेरह, ठीक है ना। तो इसे हम किस तरह लिखेंगे, देखिए पहले छब्बीस का फैक्टर लिख लेंगे जो कि आए थे टू इंटू थर्टीन, फिर नाइन्टी वन के फैक्टर लिखेंगे सेवन इंटू थर्टीन। अब देखते हैं hcf और lcm बताते कैसे हैं। देखिए hcf के लिए H C F. H C F के लिए ना यहाँ जो कॉमन वाले नंबर हैं जो सभी में आते हैं उसे आप एच सी एफ कह सकते हो। अगर कॉमन नहीं होता तो आप वन ले सकते थे, मल्टीप्लाई में दोनों के वन लिख देते हैं और उसी को एच सी एफ मान लेते हैं। तो फिलहाल तो तेरह था तो एच सी एफ तेरह हो गया है। और lcm के लिए क्या करते हैं कि सबसे पहले ये जो कॉमन वाले नंबर हैं उन्हें लिख लेंगे, मतलब जैसे कि तेरह था तेरह लिखा मैंने, फिर ये जो बाकी बचे हुए नंबर हैं नीचे और ऊपर इन्हें लिखेंगे। जैसे कि ऊपर वाले में तो टू था और नीचे वाले के लिए सेवन, तो इनकी मल्टीप्लाई करते हैं तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस के साथ से करोगे एक सौ बयासी। तो ये मल्टीप्लाई कर चुके हैं। तो hcf और lcm निकालने के बाद हमें चेक करना था कि जो प्रोडक्ट ऑफ नंबर है, मतलब नंबरों की संख्याओं का जो गुणनफल है, प्रोडक्ट ऑफ नंबर, वो बराबर आना चाहिए था hcf into lcm। तो हम लेफ्ट साइड और राइट साइड कर कर इसे सॉल्व करेंगे। तो मैं साइड में कर देता हूँ यहाँ, जैसे कि लेफ्ट हैंड साइड में हमें लिखना है प्रोडक्ट ऑफ नंबर, मतलब ये जो दोनों नंबर हैं इनों की गुणन, इनों की गुणा कर कर क्या आ रहा है। चलिए इनकी गुणा कर कर देखते हैं क्या आ रहा है। तो ये मैंने मल्टीप्लाई कर कर यहाँ निकाला है, यहाँ आ रहा है हमारा टू थ्री सिक्स सिक्स। इसी तरह से राइट साइड देखेंगे, राइट साइड का मतलब था ये hcf की lcm से मल्टीप्लाई करेंगे। hcf तो था हमारा तेरह और lcm आया था वन थर्ट वन एट्टी टू। तो इसके भी मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है। तो देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ सेम ही नंबर बन रहे हैं, तो हमारा आंसर भी सेम ही आ जाएगा टू थ्री सिक्स सिक्स। हम कह सकते हैं left hand side is equals to right hand side. तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह से इसके बाकी के दो पार्ट होंगे, ठीक है ना। तो उसे आप खुद से ट्राई करेंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बोला गया है आपको अभाज्य गुणनखंड विधि, मतलब प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, ये जो हमने अभी ऊपर किया था ना, इसी को हम अभाज्य गुणनखंड विधि बोलते हैं, द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के hcf और lcm बताइए। मतलब ये जो नीचे लिखे हुए हैं इनके क्या क्या आपको फाइंड करना है, hcf और lcm। चलिए देखते हैं इसका hcf और lcm किस तरह निकालना है। तो मैं यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन के लिए इसे सॉल्व कर देता हूँ। हम्म, ओके, लिखते हैं इसे। तो जैसा कि हम लिख देख सकते हैं बारह, पंद्रह, इक्कीस, इन तीनों ही नंबरों के आपको फैक्टर करने होंगे, बारह, पंद्रह, इक्कीस। तो ये अभी दो से कैंसिल हो रहा है, अगेन दो से, और ये वाला नंबर दो से नहीं जा रहा, देखिए लास्ट में पाँच है ना, तो इसे पाँच से कर सकते हैं।
और इन्हें जोड़कर तीन बन रहा है तो ये तीन से जाएगा। ओके, इसका एच सी एफ क्या हो गया? एच सी एफ के लिए पहले इसके फैक्टर लिख लेते हैं। जैसे कि बारह के तो आ रहे हैं टू टू थ्री, पंद्रह के लिए आ रहा है थ्री इंटू फाइव और ट्वेंटी वन के लिए था three into seven. H C F वो नंबर होता है जो सभी में कॉमन आता है, मतलब कि तीनों डिजिट्स में ये फैक्टर में आता ही है। जैसे कि तीन देखिए सभी में आ रहा था तो इसका एच सी एफ तो तीन हो गया। lcm के लिए क्या करते हैं, पहले तो आप hcf को ही लिख लेते हैं, मतलब जो कॉमन था उसे लिखते हैं, उसके बाद जो बचे नंबर उन्हें लिखे जाएंगे। जैसे कि टू इंटू टू, इस बार इसके लिए यहाँ फाइव रह गया था और इसके लिए सेवन। तो इन सारे नंबरों की मल्टीप्लाई करते हैं, तीन दूनी छः दूनी बारह पंजे साठ, साठ सत्ते चार सौ बीस। तो क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है ये। इसी तरह से आप इसके नेक्स्ट पार्टों को करेंगे। देखिए इसके ये जो आगे वाले पार्ट दे रखे हैं ना, इसका सत्रह किसी के टेबल में नहीं आता, ना ही तेईस और ना ही ये उनतीस। तो हमें क्या करना है, सेवनटीन के जब फैक्टर लिखेंगे तो seventeen into one, one multiply में लिख देना है। इसी तरह से तेईस गुणा एक और ये उन-, उनतीस गुणा एक, और आपका वही मतलब उससे आप hcf और lcm निकाल सकते हैं। आते हैं इसके फोर्थ क्वेश्चन पर। यहाँ लिखा है hcf आपको पहले गिवन है कि इन दोनों डिजिट्स का, इन दोनों नंबर का जो hcf है वो नाइन है और lcm आपको फाइंड करना है, ठीक है ना। तो देखिए इसके लिए आप ये जो हमने सेकंड क्वेश्चन में एक मेथड मतलब फॉर्मूला आप समझ सकते हैं, दो डिजिट की जब मल्टीप्लाई करते हैं वो इनों के प्रोडक्ट के बराबर होता है, तो वही फॉर्मूला आपको यहाँ यूज़ करना है। अगर आप डायरेक्ट lcm निकालेंगे तो उसके मार्क्स नहीं मिलते एग्जाम में, ठीक है ना। तो मतलब मैं किस तरह से कह रहा हूँ, चलिए लिख कर देखते हैं। मैं लिख चुका हूँ यहाँ, जैसा कि दिया था हमें hcf इन दोनों नंबर का हमें नाइन दिया था और इन्हीं का आपको lcm find करना है। तो हम जानते हैं कि जो hcf into lcm होता है वो प्रोडक्ट ऑफ नंबर होता है, मतलब इन दोनों की मल्टीप्लाई करते होगे ना इसके बराबर होता है। तो आप hcf की जगह तो नाइन लिख सकते हैं, इसे एज it is, और lcm निकालने के लिए इस नाइन को डिवाइड में ले आएंगे। कैंसिल आउट करने पर आपका आंसर आ जाएगा। तो देखते हैं क्या आ रहा है। अगर आप इसे तीन से डिवाइड करते हैं तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। इसी तरह थ्री से अगेन कर देंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, आपको थर्टी फोर और ये जो नंबर है इसकी मल्टीप्लाई करनी है और वही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा आंसर आ चुका है टू टू थ्री थ्री एट, ठीक है ना, यही हमारा lcm हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। जैसा कि यहाँ लिखा है कि आपको चेक करना है कि नेचुरल नंबर एन, मतलब एन की जगह आप कोई भी नेचुरल नंबर का यूज़ कर सकते हैं। ये जो संख्या आ रही है हमारी सिक्स की पावर एन, ये ज़ीरो पर समाप्त हो सकती है।
आपको केवल ये चेक करना है कि लास्ट में ज़ीरो आ सकता है कभी। अगर आप सिक्स की पावर एन मतलब कि नेचुरल नंबर रखते हैं तो लास्ट जो डिजिट बनेगी उसके लास्ट में कभी ज़ीरो आएगा या नहीं आएगा, ये चेक करना है। चलिए देखते हैं इस, इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करते हैं। तो जैसा कि नंबर हम लिख चुके हैं और एन की जगह हम क्या क्या नंबर यूज कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर, कोई भी प्रकट संख्या जो एक से शुरू होती है ना उन्हें नेचुरल नंबर बोलते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ सिक्स की पावर वन रख कर देखेंगे। तो देखिए यहाँ केवल सिक्स ही आया है तो ये इसकी लास्ट डिजिट सिक्स होगी। और जब जब आप टू रखते हैं तो सिक्स का स्क्वायर करना है आपको, ये आएगा थर्टी सिक्स। देखिए लास्ट में अभी भी सिक्स ही आया है। और इसी तरह से जब थ्री रखेंगे तब भी मतलब लास्ट डिजिट चेंज ही नहीं हो रही। यहाँ आपको केवल यहाँ तक करना होता है जहाँ कि दोबारा से वही डिजिट रिपीट हो जाए, मतलब सिक्स था तो सिक्स ही दोबारा आ जाए, आपका क्वेश्चन वहीं कंप्लीट हो जाएगा। तो हम यहाँ कह सकते हैं केवल लास्ट में क्या आता है, यहाँ सिक्स ज़ीरो नहीं आता। तो यहाँ हमें यही बताना है सिक्स की पावर एन ज़ीरो पर समाप्त नहीं होती, या नॉट एंड विद ज़ीरो, ठीक है ना, not end E N D end with zero. चलिए इसी टाइप का मैं सेकंड क्वेश्चन लेकर बताता हूँ। मतलब इन्होंने एग्जांपल में भी नहीं दिया, और क्वेश्चन अगर आप एक दो क्वेश्चन कर लोगे इस तरह के तो आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से होता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ सेवन की पावर एन होता तो हमें इसे चेक करना है कि लास्ट डिजिट में क्या क्या नंबर आते हैं। ये ये सभी पूछ सकते हैं कि लास्ट में क्या क्या आ सकता है, तो हमें वही एन की जगह ये सारे नंबर हमें पुट करने होंगे। तो जैसा कि सबसे पहले हम सेवन की पावर वन रख कर देखते हैं तो सेवन ही आएगा लास्ट डिजिट, और जब स्क्वायर करते हैं तो फोर्टी नाइन आता है, और जब आप क्यूब करते हैं तो आता है थ्री फोर थ्री। देखिए लास्ट डिजिट चेंज होती जा रही है, अभी सेवन था फिर नाइन हो गया और इसके बाद ये तीन आ चुका है। एक बार और देखते हैं तो हम यहाँ लिख सकते हैं सेवन की पावर फोर, ये आएगा हमारा टू फोर ज़ीरो वन। तो ये भी अभी अलग ही आया है और हमें अभी दोबारा अगेन इसे करना पड़ेगा। तो सेवन की पावर फाइव के लिए यहाँ हमारा आ जाएगा सिक्सटीन एट ज़ीरो सेवन। देखिए अब सेवन रिपीट हो चुका है, मतलब सेवन दोबारा आ गया। इसके बाद अगर हम पावर बढ़ाते हैं तो यही नंबर आएंगे नाइन थ्री वन सेवन, इसी तरह से आते रहेंगे। तो यहाँ एंड किस किस नंबर पर हो सकता है, एंड हो सकता है इसका वन थ्री सेवन नाइन पर। इसके अलावा कोई और डिजिट लास्ट में नहीं बनी थी, ठीक है ना। तो इसका भी एंड ज़ीरो पर नहीं होगा।
इसी तरह आप किसी भी नंबर के लिए चेक कर सकते हैं। आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सिक्स क्वेश्चन में यहाँ बोल रखा है कि आपको ये जो नंबर्स दिए हैं, पहला और ये दूसरा दो नंबर दे रखे हैं, ये भाज्य संख्या हैं, क्यों हैं? ये भाज्य संख्या क्यों है? ये कंपोजिट नंबर क्यों है? इंग्लिश में से कंपोजिट बोला जाएगा। तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए आखिर ये भाज्य संख्या होती कौन सी हैं, भाज्य संख्या क्या होती हैं। भाज्य संख्या वो होती हैं जो किसी के टेबल में आती हों, मतलब किसी न किसी से ज़रूर वो कटती हों, फैक्टर आ जाता है उसका। हम्म, यहाँ हम उसे दो नंबरों के प्रोडक्ट के रूप में लिख सकते हैं, दो नंबरों की गुणा के रूप में लिख सकते हैं। जैसे बारह होता है उसे लिख सकते हैं ना चार गुणा तीन, चार तिया बारह या छः दूनी बारह, इस तरह से लिखा जा सकता है। उससे आप कंपोजिट नंबर या भाज्य संख्या कहते हैं। जैसे सात हो गया हमारा, सात को हम इसे इस तरह नहीं लिख सकते, केवल सेवन इंटू वन, मतलब वन नहीं आना चाहिए मल्टीप्लाई में। सिक्स को लिख सकते हैं टू इंटू थ्री, तो सिक्स भी भाज्य संख्या हो जाएगी। चलिए देखते हैं इसे किस तरह करना है। तो जैसा कि यहाँ इन्होंने दे रखा है सेवन इलेवन थर्टीन और प्लस थर्टीन। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होता है, सबसे पहले ये हम ये जो मल्टीप्लाई में नंबर है ना, इसे आप एक टर्म समझेंगे और ये दूसरा टर्म, ठीक है ना। इससे आपको सबसे पहले कॉमन लेना होगा। देखिए तेरह यहाँ भी आ रहा है इसमें और यहाँ भी तेरह हम कॉमन ले सकते हैं। तो ब्रैकेट में क्या बचा, जो तेरह के अलावा जो नंबर थे वो रह जाएंगे सेवन इलेवन, यहाँ तो कुछ था नहीं, फिर भी आप यहाँ वन मान कर चलेंगे क्योंकि इंटू में वन तो लिख सकते हैं। जब कॉमन लेते हैं तो जब कुछ नहीं बचता तो आप उसकी जगह वन लिख लेते हैं। ओके, इसे सॉल्व करने के बाद हमारा आ रहा है सेवेंटी सेवन और वन सेवेंटी एट। मतलब ये जो भी नंबर था हम इसे दो नंबर के इस तरह प्रोडक्ट के रूप में लिख पा रहे हैं। दो नंबर यहाँ गुणा में आ रहे हैं तो इस नंबर को इसीलिए भाज्य संख्या कहेंगे या कंपोजिट नंबर कहेंगे। यहाँ लिखेंगे भाज्य है या कंपोजिट नंबर, ठीक है ना। तो ये हो चुका है। और इसी तरह इसके सेकंड पार्ट भी इन्होंने दिया था, मैं लिख देता हूँ उसे भी। यहाँ इन्होंने लिखा है इस बार seven six five four three two one plus five, और जब आप फाइव कॉमन लेंगे, देखिए यहाँ और यहाँ से फाइव कॉमन ले सकते हैं पिछले क्वेश्चन की तरह, seven six four three two one, और ये प्लस का इसकी जगह भी क्या रह जाएगा वन। ओके, इसकी मल्टीप्लाई कर कर प्लस करते हैं, क्या आ रहा है, तो यहाँ आ रहा है हमारा सात छिंग बयालीस और ये दो या छः चौक चौबीस, फोर्टी टू की ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करनी है आपको यहाँ। तो मल्टीप्लाई के लिए हम जानते हैं किस तरह होगी, दो चौक आठ, दो दूनी चार, और इसी तरह चार चौक सोलह, चार दूनी आठ एक नौ। और जब इन्हें प्लस करेंगे, आठ छः चौदह का चार हासिल एक, और ये पाँच दस चौदह, ओके वन फोर्टी फोर आ रहा है। सॉरी यहाँ हमें ज़ीरो लेना था, तो ये हमारा आंसर आ रहा है यहाँ एट छः चार दस कैरी वन टेन, एक हज़ार छः, और आप एक और जोड़ दोगे तो एक हज़ार सात। ये भी देखिए दो नंबर के प्रोडक्ट के रूप में आप इसे लिख पा रहे हैं, तो ये भी क्या हो जाएगा, कंपोजिट नंबर। ओके, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। आते हैं एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन पर। यहाँ क्वेश्चन में इस बार इन्होंने बोला है कि किसी खेल के मैदान के चारों तरफ एक वृत्त आकार पथ है, एक गोल रास्ता है, पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, और जो उस रास्ते का एक चक्कर लगाते हैं सोनिया, उन्हें 18 मिनट लगते हैं, जबकि रवि को चक्कर लगाने में यही पूरा इसे 12 मिनट लगते हैं। तो मान लीजिए कि दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर अगर ये चलना शुरू कर देते हैं तो ये कितने समय बाद दोबारा से मिलेंगे, क्योंकि देखिए एक की स्पीड ज़्यादा है एक की कम है, तो ये शुरू में अलग हो जाएंगे और फिर ये दोबारा से कब मिलेंगे ये हमें बताना है। तो जैसा कि हमें दे रखा था कि सोनिया 18 मिनट में ये राउंड कंप्लीट करती है, और जबकि ये रवि जो थे ये 12 मिनट में अपना राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। चलिए इसे हम सोचते हैं थोड़ा सा कि अगर ये दोनों चलना शुरू करते पहले सोनिया, तो ये 18 मिनट इन्हें लगते हैं एक पूरा राउंड कंप्लीट करने में, और दूसरे राउंड के लिए इन्हें 36 मिनट लगते हैं, 18 और 18 36। इस तरह अगर रवि इसे करते इसी का राउंड को पूरा, तो ये पहले 12 मिनट में कर लेते और दूसरा राउंड 24 मिनट में, और तीसरा 36 मिनट में, मतलब छत्तीसवें मिनट पर ये दोनों यहीं होंगे। बस रवि के द्वारा 3 राउंड हो जाएंगे और सोनिया के द्वारा 2 राउंड कंप्लीट हो पाएंगे, और छत्तीसवें मिनट पर ये दोनों इसी जगह पर होंगे। तो कभी भी हमें इस तरह की सिचुएशन आती है तो हमें हमेशा lcm निकालना होता है, जब हमें पता होता है कम से कम, मतलब इससे तो ज़्यादा ही टाइम लगेगा इसे, क्योंकि 18 मिनट में कंप्लीट कर रहा था राउंड, तो एक अट्ठारह के बाद जब भी हमें पता होता है कि उससे बड़ा नंबर आने वाला है तो हमें हमेशा याद रखना है कि इनका lcm निकालना है। तो चलिए 18 के फैक्टर कर कर देखते हैं कि क्या आ रहा है। तो इसके अगर आप फैक्टर करोगे, यहाँ आ रहा है दो निम अट्ठारह, तीन तीन, टू थ्री थ्री। इसी तरह 12 के फैक्टर करते हैं तो टू टू थ्री, और जब हम इसका lcm की बात करते हैं तो यहाँ आ रहा है, पहले जो कॉमन पार्ट होते हैं उन्हें लिखा जाता है, जैसे तो हम टू लिख सकते हैं, थ्री भी दोनों में ही है तो थ्री भी लिख सकते हैं, और जो बाकी रह जाता है फिर उसे लिखना होता है, जैसे कि थ्री और टू को। तो हमारा आ रहा है दो तिया छः, छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस मिनट बाद वो पुनः उसी स्थान पर मिलेंगे। ये हमारा फाइनल आंसर है। ओके, तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। I hope आपको समझ आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ, और चैनल पर इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना चैनल। Okay, thank you.